कम्यूनिकेशन इसमें जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ कोई भी जानकारी या कोई भी सूचना को साजा करता है तो इस प्रक्रिया को इस प्रोसेस को हम कम्यूनिकेशन कहते हैं कम्यूनिकेशन में एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन्ट होती है दोस्तों वो यह होती है कि जब हम अपनी बात को दूसरों तक पहुचा रहे हैं या दूसरों को बता रहे हैं कोई भी जानकारी तो दूसरा जो परसन है जो हमारी बात को सुन रहा है वो उस बात क तो उसी ग्राइख से सही सेंस में समझ सके तो उस तरह से जो कम्यूनिकेशन है दोस्तों वो एक Latin word कम्यूंचेर और कम्यूनिस से आया है जिसका मतलब होता है To make comment और To share To share का मतलब यह आप जानते हैं दोस्तों Sharing दूसरों के साथ कोई भी information कोई भी idea, कोई भी fact या आपने कोई भी opinion अपनी जो feeling है share करना और to make comment का मत्तब भी दूस्तों वही है मान लेजिए आपके पास कोई भी जानकारी है वो जानकारी आपने दूसरे परसंद को बता दी तो आप में और आप दूसरे परसंद में एक common चीज हो गई वो जानकारी वो बात तो कोई भी बात आपको पता है जब आप दूसरे को बता देते हैं तो ये communicate करना हुआ इस प्रोसेस अब दूसरा वक्ति उस बात को जानता है तो आप में और दूसरे वक्ति में एक चीज़ common हो गई वो बात तो इस तरह से जो communication है जो इसका मतब क्या है तो में कॉमन आगे लिखा है कि communication is the process of passing information and ideas from one person to another वही चीज़ दूसरतो communication एक ऐसा process एक ऐसा प्रोक्रिया है जिसमें हम कोई भी अपनी information कोई भी idea को दूसरों के साथ एक वक्ति से दूसरे वक्ति के साथ पास करते हैं आगे लिखा है In fact, communication means convey a message by one person to another so that another person may understand, follow and implement the message यानि कि वास्तों में जो communication का मतलब इस तरह से क्या हुआ कि कोई भी अपनी message को एक वक्ति से दूसरे वक्ति तक पहुचाना यानि कि इस तरह से पहुचाना कि दूसरा वक्ति जो है उस बात को सही तरीके से समझ जाए और उसे सही तरीके से follow करे, implement करे means जब हम किसी से communicate करते हैं या बात चीत करते हैं तो हम जो कह रहे हैं दूसरे वक्ति से, दूसरे वक्ति यानि जो हमारे बात को सुन रहा है या देख रहा है पढ़ रहा है, तो वह वक्ति यानि receiver हमारे बात को ब्रुकुष सही तरीके से समझे, जो हम कहना चाहते हैं उस वक्ति से, तो यह हमारी फिर एक complete communication कहलाएगा दोस्तों, इस तरह से, if one person is unable to follow the message of another, it cannot be called as communication, यानि कि यहां पर लिखा है कि अगर एक वक्ति कि दूसरे वक्ति के बात को समझने में या follow करने में थोड़ा सा unable है, यानि असमर्थ है, यानि वो समझने पा रहा है कि दूसरे वक्ति क्या कहना चाहरा है, तब यह एक complete communication नहीं कहलाएगी, for example, if the chairman of an enterprise delivers his speech in English in the annual journal meeting and there is no one who can understand English, it cannot be called communication, यानि कि दूसरे यहाँ पर एक example भी लिया गया है, कि एक chairman है, किसी भी enterprise, किसी भी company का, जिन्होंने अपने speech जो है, वो एक meeting उन्हें रखी, वो English को नहीं समझ सकते थे, वहाँ पर कोई भी वक्ति नहीं था, जो English को समझ सकता था, अच्छे से, लेकिन जो chairman थे, उन्होंने पूरी speech English में ही दे, तो आप मुझे बताएं दोस्तों, क्या उन्हें से कोई भी वक्ति उनकी बात को समझ पाया होगा सही से, सायद नहीं, क्योंकि वहाँ पर कोई भी वक्ति English को समझ ही नहीं पा रहा था, किसी को English उतनी अच्छी तरीके से नहीं आती थी, कि वो English को समझ सके, लेकिन chairman ने यहाँ पर नहीं कहलाई है, तो अगर हम अपने बात को दूसरों तक पहुचाने में सफल हो जाते हैं, तब यह एक complete communication कहलाती है, आगे देखते हैं दोस्तों, कुछ definitions को, कुछ scholars के द्वारा बताई गई हैं जो की, According to J.G. Brown, communication is transfer of information from one person to another, यानि कि यह communication है, वो एक person से दूसरे person तक कोई भी जानकारी को transfer करना, यानि कि कोई भी जानकारी का आदान प्रदान करना है, Whether or not illicit confidence, यानि कि चाहे वा बात या वो information विश्वास दिलाए या ना दिलाए, But the information transfer must be understandable to the receiver, यानि कि वो बात बताई जा रही है, वो बात understandable, यानि कि समझ में आने वाली बात होनी चाहिए, यानि कि जो बात जो भी information एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तर शेयर की जा रही है, वो बात दूसरा व्यक्ति यानि receiver आसानी से समझ सके, उसको वो बात समझ में आनी चाहिए, तभी हमारा communication वो कहलाएगा, आगे देखते हैं जुस्तों, Robert Anderson के द्वारा बताई कहीं जो definition है, इनके according बताया गया है कि communication is interchange of thoughts, opinions or information by speech, writing और science, यानि कि ये बता रहे हैं कि communication क्या है, किसी भी thought, opinion और information का interchange है, यानि आदान प्रदान करना है, और कैसे आदान प्रदान करना है, by speech, writing और science, by speech in the sense, बोल कर दोस्तों, और writing का मतलब लिख कर, और science का मतलब किसी भी चिन्हों के द्वारा अपनी बात को समझाना, तो यहाँ पर इनकी definition ये कह रहे हैं कि communication किसी भी विचार, या कोई भी भावनाओ को, या कोई भी जानकारी को पोल कर, लिख कर, या किसी science के माध्यम, यानि कोई भी चिन्हों के माध्यम से आदान प्रदान करना, एक व्रक्ति से दूसरे व्रक्ति तक, तब हमारे वो communication, वो process हमारा communication कहलाएगा, नेक्ष्ट हमारे new man and summer जी हैं, यह बताते हैं कि communication is an exchange of facts, ideas, opinion, or emotion by two or more persons, यानि कि इनके according बताया गया है कि जब दो या दो से अधिक व्रक्ति, अपने कोई भी fact, यानि कि कोई भी तत्त, कोई भी विचार, या कोई भी emotion, यानि कि कोई भी भावनाओं को, जब एक दूसरों के साथ आदान प्रिदान करते हैं भावनाओं का, तब वहाँ process हमारा communication कहलाता है, according to Theo Hyman, communication means the process of passing information and understanding from one person to another, means communication एक ऐसा process है, एक ऐसा प्रक्रिया है, जिसमें कोई भी information और understanding को एक व्रक्ति से दोसरे व्रक्ति तक पास किया जाता है, यानि पहुंचाया जाता है, या share किया जाता है, means it is the process of imparting ideas and making oneself understood by others, तो जो हमारे next scholar है, उनका नाम है Leland Brown, तो in the words of Leland Brown, communication is the transmission and interchange of facts, ideas, feelings, और course of action, यानि कि इनके द्वाराब बताया गया है कि communication क्या है, कि कोई भी fact, कोई भी idea, कोई भी feeling का interchange या transmission ही communication कलाता है, तो इस तरह से दोस्तों, communication एक ऐसा process है, जिसमें हम अपने कोई भी information को, या कोई भी हमारा जो ideas है, या कैसा हम feel कर रहे हैं, means हमारे feelings, या हमारे क्या विचार हैं, किसी भी चीज के प्रतिया, किसी भी चीज को लेकर, means हमारे opinions, जब हम किसी को बता रहे होते हैं, means उसके साथ share कर रहे होते हैं, तो यह जो sharing का process होता है न दोस्तों, इसे हम communication बोलते हैं, चाहे वो बात हम लिखकर बता रहे हों, बोलकर बता रहे हों, या किसी sign की help से, किसी चिनों के माद्रम से हम उसे बता रहे हों, और इसमें एक चीज़ बहुत ज़्यदा important होती दोस्तों, वो आप चांते ही हैं, कि हम हमें अपनी इससे कुशिश करना हैं, कि हम अपनी जो बात बता रहे हैं दूसर वक्ती, सही तरीके से, सही sense में उस बात को समझ सके, मिस, अगर आप अपनी बात को सही तरीके से दूसरे वक्ती तक पहुचाने में सफ़र हो गए, तब आपकी जो उनके साथ communication, जो बातचीत हो रही है, एक complete communication मानी जाएगी, यानि सही communication मानी जाएगी.